अस्सलाम वालेकुम। आज हम एक से डेढ़ साल की बच्ची का ये खूबसूरत सा फ़्रॉक तैयार करेंगे। ये फ़्रॉक मैंने दुपट्टे के कट पीस से बनाया है। ये मैंने कपड़े का एक पीस लिया है, जिसकी लंबाई 24 इंच और इसकी चौड़ाई 19 इंच है। पहले मैं कपड़े का फ्रिल वाला हिस्सा अलग कर लूँगी। मैंने 11 इंच पर निशान लगाया है और इसे अलग कर लिया है। यहाँ मैं फ़्रॉक के ऊपर वाले पार्ट के लिए निशान लगाऊंगी। इसकी लंबाई मैंने आठ इंच ली है और इसकी चौड़ाई तेरह इंच है और ये डबल फोल्ड कपड़ा है। अब इसको मैं फोर फोल्ड कर लूँगी और यहाँ पर शोल्डर का निशान लगाऊंगी। शोल्डर का निशान 4.5 इंच पर लगाया है। यहाँ भी मैं 4.5 इंच पर निशान लगाऊंगी और आर्म होल की शेप दे दूंगी। चेस्ट का निशान 5.5 इंच पर लगाऊंगी। कमर का निशान 5 इंच पर लगाऊंगी और एक इंच सिलाई का मार्जिन रखूंगी। हाफ इंच शोल्डर डाउन करूंगी। नेक की चौड़ाई का निशान दो इंच पर लगाऊंगी और फ्रंट नेक का निशान दो इंच पर लगाऊंगी, जबकि बैक नेक का निशान डेढ़ इंच पर लगाऊंगी। अब इन सब निशानों को मिला लूँगी और इस पर कटिंग कर लूँगी। यहाँ से तकरीबन आधा इंच तिरछा कर दूँगी। बैक पार्ट की सेंटर से कटिंग कर दूँगी और इस पे बटन टेक बनाऊंगी। अब बाकी बचे हुए कपड़े में से मैं दो पट्टियां निकालूंगी जिसकी चौड़ाई ढाई इंच है। बाकी कपड़े में से मैं स्लीव बनाऊंगी। इसकी चौड़ाई साढ़े पाँच इंच है और इसकी लंबाई साढ़े नौ इंच है। स्लीव मैंने इलास्टिक वाले बनाने हैं, इसलिए मैं इसकी ज़्यादा कटिंग नहीं करूंगी। बैक पे जो मैंने पट्टियां लगानी हैं उनको मैंने आधा आधा इंच अंदर की तरफ फोल्ड करके तह बिठा ली है। अब इसको इस तरह रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। यहाँ मैं सिलाई लगाकर इनको आपस में अटैच कर लूँगी। अब शोल्डर की सिलाइयाँ लगाऊंगी। ये मैंने रेप पट्टी ली है और इसे नेक पर लगाऊंगी। अब इसके स्लीव तैयार करेंगे। इसमें इलास्टिक लगाने के लिए मैं डेढ़ इंच पर निशान लगाऊंगी और यहाँ पर कट लगा लूँगी। अब इसको बारीक फोल्ड करूँगी।
इलास्टिक की लंबाई छः इंच है। इसको मैं कट पर इस तरह रखूँगी और सिलाई लगा लूँगी। दोनों किनारों पर मैंने इलास्टिक को अटैच कर लिया है। अब इसको इस तरह खींच कर इसके ऊपर सिलाई लगा दूँगी और इसमें चुनट पड़ जाएंगे। अब स्लीव को ऊपर वाले पार्ट से अटैच कर देंगे। अब इसकी नेक पर लेस लगाऊंगी। लेस को मैं बैक से लगाना स्टार्ट करूंगी। लेस मैंने लगा ली है। अब इसके साइड की सिलाइयाँ लगाकर इसको कंप्लीट कर लेंगे। अब frock के नीचे वाला पार्ट तैयार करेंगे। यहाँ मैं सेंटर में कट लगा लूँगी और सबसे पहले साइड से इसको बंद कर लूँगी, सिलाई लगा लूँगी। अब बॉटम से इसको तकरीबन आधा पौना इंच फोल्ड कर लूँगी। अब नीचे वाले पार्ट को ऊपर वाले पार्ट से अटैच कर दूँगी और चुनट डालते जाऊँगी।
अब इसके घेरे पर भी लेस लगा लूँगी। ये मेरे पास कपड़े का एक छोटा सा पीस है, इसमें से मैं ट्राउज़र बनाऊंगी। इसकी चौड़ाई तेरह इंच है और ये डबल फोल्डेड है। अब इसको फोर फोल्ड कर लेंगे। डेढ़ इंच पर नेफे का निशान लगाऊंगी। अब उस निशान से नाप कर लंबाई का निशान सत्रह इंच पर लगाऊंगी। ट्राउज़र को बॉटम से बारीक फोल्ड करना है, इसलिए आधा इंच उसके लिए निशान लगाऊंगी। आसन का निशान आठ इंच पर लगाऊंगी और इसमें म्यानी भी लगाऊंगी। ट्राउज़र के बॉटम में मैंने इलास्टिक लगाना है, इसलिए इसकी हल्की सी कटिंग करूंगी। अब ये जो नीचे से कपड़ा बचा है इसी में से म्यानी की कटिंग करूंगी। ट्राउज़र के पांचे में इलास्टिक लगाने के लिए मैं पौने दो इंच पर निशान लगाऊंगी। अब नीचे किनारे से बारीक फोल्ड कर लूँगी। इलास्टिक की लंबाई छः इंच ली है। जिस तरह स्लीव में इलास्टिक लगाया है इसी तरह ट्राउज़र में भी लगा लूँगी। अब ट्राउज़र की साइड की सिलाइयाँ लगा लूँगी। उसके बाद इसमें म्यानी लगाऊंगी। म्याने लगाने की डिटेल वीडियो मैं बना चुकी हूँ, आप मेरे चैनल का विज़िट करके वो वीडियो देख सकते हैं।
ट्राउज़र की सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब मैं नेफा बना लूँगी। ये फ़्रॉक ट्राउज़र की फाइनल लुक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।